इस कारेकरम के प्रायोजक हैं कई बार आपके सामने सेहत से जुड़ी हुई समस्याएं आ सकती हैं लेकिन कैसे इन समस्याओं से उबर कर आप अपने आपको सक्षम बना करें करियर पर फोकस देखते हैं करियर निर्माण में कुछ समय पहले तक कुष्ट रोग को एक भयावय बिमारी माना जाता था लेकिन आज की समय में इस मानसिक्ता में बदलाव आ रहा है अब इस रोग से ग्रसित लिवा भी इसे एक श्राब समझ कर डैने की बजाए इसके उचार की प्रतिस सजग है और साथ ही साथ अपना करियर बनाने की प्रति भी पूरी तरह समर्वित है मेरे स्कीन पर राउंडिंग था राउंडिंग था रैड कलर का दाग था तो ठंडी के मौसम में ज्यादा नहीं आ रहा था फिर एक दिन अचालनक में में मिडर के पास गया तो मुझे निए दिखा कि सारे बोडी में ऐसा एसा एसा राउंड टैप का धबा था फिर मैं आया या डॉक्टर के पास चैक अप कराया फिर उन्हें बताया कि एलेपरेशी प्रोबलों में मौँ तो फिर सर से मिला मैं उन्हों ने बताया कि तुम्हारा कुछ तुरोग जो बिमारी होता है वो है वो तुमों को रियक्ट कर गिया है तो एक साल की दबा चलेग कि दावाले के महीं ने बरहात हो मैं यह यहीं को पं अचे तसका लिए के वह अपने देखा हुगा इस तरी का पैरों में पाते हैं थिक है उसके लिए हम रिकन्स्ट्रक्टिव जरुक्रिज करते हैं थिक हातों kita हातों के हाथों को जो स्वस्त नसे हैं उसको डिजीज पाइदा हुआ है तो इन सर्जरीज को जो कि रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरीज है यदि अच्छी तरह से किया जाए और प्रॉपर फॉलो अप रिहबिलिटेशन पॉइंट आफ वी से तो मैंने समझता कि इतनी क्रिपलिंग है कि आज कल इसको एक स्टिग्मा की तरह देखा ज युववर्ग भी जो इस तरह की बिमारियों से ग्रसित है उनकी मदद और उप्चार के लिए कई ऐसी संस्थाइं हैं जो काम कर रही हैं जैसे मुफ्त दवाईयां दिलाकर या अलसर से बचाव के लिए जूतें और कई जरूरी चीज़े देकर ऐसी संस्थाइं उन्हें मा अगया वो पैच में फिलिंग नहीं है लेकिन लोग अक्सर सोचते हैं यह कुछ नहीं है ऐसी माक आ गया तो अगर अर्ली डिटेक्ट होगा तो फिर टोटली क्यॉरबल एक साल के अंदर टोटली क्यॉरबल और वो किसी को कम्यूनिकेट भी नहीं कर सकते तो इसलिए हमारा एफर्ट है तो सी देटेक्टेड अर्ली ऐसे रोगों को भारत से खत्म तरने के लिए कई तरह के प्रयास किये जा रहे हैं इसके लिए कई अस्पदालों में तो मुफ्त दवाईयां और ऑपरेशन सतर्की सुविधा मौजूद है लेकिन इसके लिए युवाओं का इसके जागरुक होना सबसे जरूरी है इसलिए हम लोग उनको सेल्फ केर सिखाते हैं और उसके साथ हम लोग उनको जूते देते हैं तक कि उनके पाउं की प्रोटेक्शन हो कुछ रोग निसंदे है के ऐसी बिमारी है जिसका खात्मा होना बहुत जरूरी है हाला कि मौजूदा स्थिती के मुताबिक अभी तक इस बिमारी का पूरी तरह उनकोलत तो नहीं हो पाया है लेकिन जागूर्पता और जानकारी देने के साथ साथ अगर निरंतर प्रयास रहे तो ये रोग यकीनन खत्म हो सकता है इसकारेकरम के प्रायोजक थे?